हेलो गाइस, मैं Pooja e learning with Durgesh में आपका स्वागत करती हूँ। तो जैसा कि हम वर्ब पढ़ रहे थे तो आज इसको कंटिन्यू करने वाले हैं। तो पहले हम पढ़ेंगे यूज़ Of Noun Infinitive। तो इसके, इसको पढ़ाने से पहले मैं आपको कुछ बता देना चाहती हूँ कि मैंने इसके पहले आपको जो पढ़ाया था उसमें मैंने ये टॉपिक आपको क्लियर कराया था कि यूज़ ऑफ फुल इन्फिनेटिव, कि हम यू कैसे यूजेज ऑफ किसका यूज़ करते हैं, फुल इन्फिनेटिव का यूज कैसे करते हैं। तो मैंने पहले बताया था कि नान, नाउन इन्फिनेटिव का क्या करते हैं, यूज किस प्रकार करते हैं, और फिर क्वालिफाइंग इन्फिनेटिव या जिरेंडियल इन्फिनेटिव का यूज कैसे करते हैं। तो मैंने बताया था कि जो नाउन इन्फिनेटिव उसे सब्जेक्ट के स्थान पे ऑब्जेक्ट और क्या कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए वर्ब और ऑब्जेक्ट ऑफ ए प्रीपोजिशन, इसके अकॉर्डिंग हम इसका यूजेस करते हैं। लेकिन जो क्वालिफाइंग के इन्फिनेटिव होता है उसका हम नाउन, वर्ब और एडजेक्टिव के रूप में यूज करते हैं। तो उसी क्लास को मैं कंटिन्यू करने वाली हूँ। तो आज हम पढ़ेंगे noun infinitive is used as. तो यहाँ पे है यूज़ Of Noun Infinitive। तो जब नाउन इन्फिनेटिव का यूज हम करते हैं तो सब्जेक्ट के स्थान पे कैसे करेंगे, जैसे सब्जेक्ट नाउन, नाउन मैंने पहले बताया था कि इन्फिनेटिव होते क्या हैं। तो इन्फिनेटिव टू प्लस क्या होता है, वर्ब फर्स्ट होता है, टू प्लस वर्ब होता है। जो बेयर इन्फिनेटिव होता है ओनली क्या होता है, वर्ब फर्स्ट होता है। तो जब हम इन्फिनेटिव की बात करें कि सब्जेक्ट के स्थान पे हमको कैसे इसका यूज करना है, तो यहाँ पे लिखा है to err is human, to forgive is divine. तो इसमें क्या है कि जो टू एर है और क्या है टू फॉरगिवन है, ये किसके स्थान पे आया है, सब्जेक्ट के स्थान पे, जो कि क्या है टू प्लस वर्ब फर्स्ट। और जब भी क्या आए टू प्लस वर्ब फर्स्ट आए तो हम क्या करते हैं, इसको कहते हैं इन्फिनेटिव कहते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, नाउन के स्थान पे, जो कि क्या है नाउन का ही हम क्या कर रहे हैं, इसका यूज कर रहे हैं, लेकिन किसके स्थान पे, ये नाउन इन्फिनेटिव है तो हम इसको सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए वर्ब और ऑब्जेक्ट ऑफ ए प्रीपोजिशन के स्थान पे यूज करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, सब्जेक्ट के रूप में इन दोनों का क्या कर रहे हैं, कार्य कर रहे हैं। अगला है कि to swim, to swim is good for health. तो क्या दिया है कि जो टू स्विम है ये क्या है, टू प्लस वर्ब फर्स्ट है, और जो टू स्विम है ये किसके स्थान पे काम कर रहा है, सब्जेक्ट के स्थान पे। हेल्थ, हेल्थ क्या है हमारा सब्जेक्ट है, तो यहाँ पे क्या दिया है, सब्जेक्ट के स्थान पे हम कैसे इसका यूज करते हैं। अब बात आती है कि ऑब्जेक्ट के स्थान पे हम कैसे यूज करते हैं इन्फिनेटिव का, तो इसको देखते हैं। तो क्या है, I want to go, मैं क्या करता हूँ, जाना चाहता हूँ। तो जब मैं जाना चाहता हूँ तो इसमें क्या है, आई टू गो, तो क्या है टू प्लस वर्ब फर्स्ट है। जब टू प्लस वर्ब फर्स्ट आया तो इसके किसके अकॉर्डिंग आ रहा है, ये सब्जेक्ट तो आई है ना, मैं जाना चाहता हूँ, तो ये क्या है, आई है। तो आई जब हो गया ये हमारा सब्जेक्ट हो गया, और लेकिन जब ये क्या है टू प्लस वर्ब फर्स्ट आ रहा है जो कि ऑब्जेक्ट के स्थान पे आ रहा है, तो इसका यूज हम ऑब्जेक्ट के रूप में कर रहे हैं। अगला है द एस्पेक्ट टू सक्सीड, तो क्या हो जाएगा सक्सीड। तो जब the, the expect है ये हमारा क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा, और जो टू सक्सीड है ये क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट के रूप में कार्य कर रहा है, क्योंकि हमारे ऑलरेडी क्या है, सब्जेक्ट है। ओके, अगला है कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए वर्ब। जब हम क्या करते हैं कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए वर्ब, एक वर्ब की बात करते हैं, तो यहाँ पे है She is to marry an I S, ऐसे नहीं होगा, आई ए एस ऐसे होगा। तो क्या होगा, she is to marry an I S. तो क्या है कि complement of a verb, verb के साथ कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। तो यहाँ पे ये क्या है, वर्ब है, वर्ब के साथ क्या है, टू प्लस वर्ब फर्स्ट, क्या है, टू प्लस वर्ब फर्स्ट, जो कि क्या कर रहा है, वर्ब के साथ क्या आ रहा है, वर्ब के साथ हमारा क्या है, इन्फिनेटिव, इन्फिनेटिव आ रहा है। तो जब भी वर्ब के साथ इन्फिनेटिव की तरह ये जब आए दिखे रूल में, तो ये क्या हो जाते हैं, कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए वर्ब हो जाते हैं, जो कि यहाँ पे है, क्या है, सी है, उसके बाद इज़ टू मैरी, तो जो इज़ है हमारा वर्ब हो जाएगा और टू मैरी हमारा क्या हो जाएगा, नाउन का इन्फिनेटिव हो जाएगा। अगला है I am to buy a car, तो क्या है, I am to by, तो यहाँ पे जो टू बाई है वो किसके कम्प्लीमेंट में आ रहा है, वर्ब के कम्प्लीमेंट में आ रहा है। तो ये क्या हो जाएगा, हमारा वर्ब हो जाएगा, I am हो जाएगा। उसके बाद टू प्लस वर्ब फर्स्ट है, क्या है, टू प्लस वर्ब फर्स्ट, जो कि क्या कर रहा है हमारा इन्फिनेटिव, फुल इन्फिनेटिव का रोल प्ले कर रहा है नाउन इन्फिनेटिव में। अगला है ऑब्जेक्ट ऑफ ए प्रीपोजिशन। जब हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट को किसकी तरह दर्शाते हैं, प्रीपोजिशन के रूप में दर्शाते हैं। जैसे I am about to go, क्या I am about to go, तो यहाँ पे क्या है, ये ऑब्जेक्ट है टू गो, लेकिन किस तरह कार्य कर रहा है, टू गो, टू हमारा प्रीपोजिशन का काम कर रहा है, इसलिए हम इसको किसके अकॉर्डिंग कर रहे हैं, प्रीपोजिशन बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं, ऑब्जेक्ट ऑफ ए प्रीपोजिशन, जो क्या हो, ऑब्जेक्ट का क्या हो, प्रीपोजिशन हो। तो यहाँ हो जाएगा I am about, about के लिए हो जाएगा टू गो, ठीक है। अगला है I want nothing but to earn money, तो यहाँ पे क्या है कि बट अर्न मनी, तो ऑब्जेक्ट आ रहा है, टू अर्न आया क्या, verb to plus verb first आया, लेकिन उसके पहले क्या आ रहा है, एक प्रीपोजिशन आ रहा है। क्या आ रहा है, प्रीपोजिशन। जैसे यहाँ पे अबाउट हो गया, यहाँ पे बट हो गया, ये सब क्या हो जा रहा है, प्रीपोजिशन आ रहे हैं। तो ये किसके सेंस में काम कर रहा है, जो हमारा नाउन इन्फिनेटिव है, ये ऑब्जेक्ट ऑफ ए प्रीपोजिशन के रूप में कार्य कर रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यूज़ ऑफ क्वालिफाइंग इन्फिनेटिव। क्या करते हैं हम, यूज़ ऑफ क्वालिफाइंग इन्फिनेटिव का यूज कैसे करते हैं। मैंने पहले बताया था क्वालिफाइंग का नाउन, वर्ब और एडजेक्टिव के रूप में करते हैं। तो जब बात करते हैं वर्ब, नाउन और एडजेक्टिव की, तो पहले हम बात करते हैं वर्ब की। वर्ब के जो हमारा क्वालिफाइंग इन्फिनेटिव होता है वह वर्ब से किस प्रकार से कार्य करता है। तो वहाँ पे है in the sense of cause and purpose. क्या हो, in the sense of cause and purpose, क्या हो, किसी उद्देश्य की भावना से जब कोई कार्य हो तो हम वर्ब का यूज़ कैसे करते हैं, जब किसी उद्देश्य की भावना हो, ठीक है। तो क्या क्या लिखा है, in the sense of cause of purpose, मतलब कि क्या हो, उद्देश्य की भावना जब हो। तो यहाँ पे है she came to see this sports, ठीक। तो she came to see sports, तो टू हमारा क्या है, ये किसके काम कर रहा है, इन्फिनेटिव का कार्य कर रहा है, जो कि क्या है, टू प्लस verb first, to plus verb first, जो कि क्या कर रहा है कि एक वर्ब के रूप में कार्य कर रहा है कि she came to see the sports. तो ये किसके लिए कार्य कर रहा है, पर्पज के लिए, काज के लिए, पर्पज के लिए कार्य कर रहा है। अगला है जैसे यहाँ पे हो गया हमारा कि वर्ब क्या होता है, पर्पज होता है, टू सी, तो जो वर्ब है यहाँ पे कम क्या है, केम है, वर्ब का सेकेंड रूप है, तो जो क्या है, सॉरी कम है टू सी the sports, तो वर्ब है, उसके बाद क्या है, पर्पज है, क्या है, कोई उद्देश्य है, टू सी, उसका क्या उद्देश्य है, स्पोर्ट्स, क्या देखना, स्पोर्ट्स देखना। तो यहाँ पे क्या दिया है कि जब भी वर्ब के साथ कोई क्या आए, उद्देश्य आए, तो हम क्या करते हैं, उसका यूज किसके अकॉर्डिंग करते हैं, यूज ऑफ क्वालिफाइंग इन्फिनेटिव के रूप में। अगला है she wept to see the sight, तो यहाँ पे क्या है, she wept to see the sight में क्या है, ये काज है, वेप्ट है टू सी, किसके लिए, this site के लिए, तो ये क्या हो जाएगा, एक काज हो जाएगा, या काज आए या पर्पज आए, तो ये किसके लिए होता है, वर्ब, इसका यूज होता है यूज ऑफ क्वालिफाइंग इन्फिनेटिव के रूप में या क्वालिफाइंग के लिए। अगला है नाउन, तो जब नाउन की हम बात करते हैं तो in the sense of purpose, क्या किसी उद्देश्य के सेंस के रूप में इसका हम प्रयोग करते हैं। तो जैसे है कि this house is a is to let, तो यहाँ पे क्या है, this house is to let, तो यहाँ पे this house हमारा क्या है, नाउन हो गया, और इसका पर्पस क्या है, उद्देश्य है टू लेट। तो यहाँ पे जो टू वर्ड, वर्ड का सॉरी टू जो यूज किया गया है वो किसके रूप में किया गया है, एक क्वालिफाई, क्वालिफाई दर्शाने को लिए, किसी को क्या करना है, दर्शाने के लिए क्वालिफाई का यूज किया जाए, किया गया है, जो कि क्या है, टू लेट, ये क्या है, पर्पज है, हमारा उद्देश्य है। अगला है give him a chair to sit on, तो यहाँ पे गिव हिम अ चेयर, हमारा चेयर क्या है, एक नाउन है, जो कि किसके, इसका उद्देश्य क्या है, पर्पस टू सिट ऑन, मतलब उस पर बैठना क्या है, इस चेयर पे ही बैठना क्या है, उद्देश्य है। तो जब नाउन के ऊपर डिपेंड हो, जो हमारा पर्पज हो नाउन से जुड़ा हुआ, तो उसका यूज हम क्वालिफाइंग इन्फिनेटिव में करते हैं, लेकिन किसके लिए, नाउन के लिए करते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं एडजेक्टिव की। तो जब एडजेक्टिव की बात करते हैं तो इसमें ये है कि जब भी क्या हो, in the sense of what purpose, जब क्या हो, क्या उद्देश्य हो, मतलब खुद को ही थोड़ा ये समझ में, मतलब ये समझना मुश्किल हो जाए कि जब क्या हो, व्हाट का उद्देश्य हो, क्या का पर्पज़ हो। तो जैसे यहाँ पे I am glad to see you, तो क्या है, I am glad, क्या है, एडजेक्टिव हो जाएगा ग्लैड, क्योंकि टू सी क्या है, टू प्लस वर्ब फर्स्ट आया, इन्फिनेटिव हो जाएगा, जो कि एडजेक्टिव के रूप में कार्य करना है यहाँ पे इन्फिनेटिव, जो कि क्या है, क्वालिफाइंग इन्फिनेटिव का ये एडजेक्टिव पार्ट है, ठीक है। यहाँ पे क्या दिएगा, फॉर व्हाट पर्पस, इसका उद्देश्य के लिए है, उसको देखने के लिए, मतलब ग्लैड, बहुत ही क्या है, ग्लैड हुआ, हैप्पी हुआ, खुश हुआ, किसके लिए, फॉर व्हाट पर्पस, उसका क्या उद्देश्य, उसको देखने के लिए। जब भी ऐसा सेंस आए तो हम क्या करते हैं, उसको क्वालिफाइंग इन्फिनेटिव के रूप में उसका प्रयोग करते हैं, जो कि वर्ब, नाउन और एडजेक्टिव के रूप में कार्य करता है। सो गाइज, आज का क्लास यहीं तक समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।